Good afternoon students, welcome to my Nb classes. आज मैं आपको अपने इस वीडियो में हिंदी का एक चैप्टर है जिसका नाम है aam aur galib। इसका मैं आज आपको प्रश्न उत्तर और व्याकरण बोध बताऊंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्न क से। कैसे पता चलता है कि मिर्ज़ा गालिब को आम है? उत्तर है, मिर्ज़ा गालिब आमों के बहुत शौकीन थे। इसका पता चलता है उन तिरसठ चिट्ठियों से जो गालिब ने अपने मित्रों को भिन्न प्रकार के आमों का उल्लेख करते हुए लिखी थी। आम पर उन्होंने शायरी भी की है। गालिब के आमों के चाव के बारे में कहा जाता है कि वे एकमात्र ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने भिन्न प्रकार की जातियों के सर्वाधिक आम खाए थे। प्रश्न ख, भारत में आम की कितनी प्रजातियां पाई जाती है? कुछ प्रजातियों के नाम बताइए। उत्तर है, भारत में आमों की चार हजार प्रजातियां पाई जाती है। कुछ इस प्रकार से हैं: मालदा, फजली, चौसा, जर्द, आलू, जहांगी, रहमत ए खास, दशहरी, सरौली, सफ़ेदी, तोतापरी, सिंदूरी, लंगड़ा, अल्फांसो आदि। प्रश्न ग, हजरत अमीर खुसरो ने आम को क्या नाम दिया? उत्तर है, हजरत अमीर खुसरो ने आम को ए गुलशन कहा है। प्रश्न घ, गालिब की याद में आमों की दावत कहाँ की जाती है? उत्तर है, आमों के मौसम में गालिब की याद में दिल्ली की गालिब अकादमी द्वारा बस्ती हजरत निजामुद्दीन में स्थित उनकी मज़ार पर आमों की दावत का आयोजन किया जाता है। अब मैं आपको गद्यांश का प्रश्न क बताऊंगी। प्रश्न क है, एक आँख नौ भाना का क्या आशय है? इसका आशय है कि हकीम रजीउद्दीन खां को आम बिल्कुल अच्छे नहीं लगते थे। प्रश्न ख, गधे के छिलके सूंघ कर चले जाने के बाद हकीम साहब ने मिर्जा से क्या कहा? उत्तर है, हकीम साहब मिर्जा से बोले, देखिए आम ऐसी चीज़ है जिसे गधा भी नहीं खाता। प्रश्न गौ, मिर्जा साहब ने जवाब में क्या चुटकी ली? इसमें क्या इशारा छिपा है? उत्तर है, मिर्जा साहब ने चुटकी लेते हुए कहा, बेशक गधे आम नहीं खाते। इसमें इशारा छिपा हुआ है कि आदमी ही आम खाते हैं। अब मैं आपको संक्षेप का प्रश्न उत्तर बताऊंगी। प्रश्न क, फलों के शहंशाह आम की विशेषता क्या है? उत्तर है, इसकी विशेषता यह है कि न केवल अन्य मुकाबले इसे काट कर खाने में अधिक मज़ा आता है, बल्कि इसे कच्चा खाने या चूस कर खाने का मज़ा भी कुछ और ही है। प्रश्न ख, गालिब को आम कौन-कौन भेजते थे? उत्तर है, गालिब को रामपुर के नवाब लंगड़ा आम भेजते थे। बरेली से भी एक दोस्त सरौली आमों की टोकरी भेजते थे।
एक बार बहादुर शाह जफर ने भी महताब बाग के आमों का टोकरा भिजवाया था। उनके बेटे मिर्ज़ा फ़खरू भी उन्हें आम भेजते थे। प्रश्न गौ, आम के बारे में गालिब के अतिरिक्त और किन किन लोगों ने लिखा है? उत्तर है, आम के बारे में नज़ीर अकबराबादी और इकबाल ने भी बहुत कुछ लिखा है। अब मैं आपको इसका तीन विस्तार से उत्तर लिखेगा प्रश्न उत्तर बताऊंगी। प्रश्न क है, उर्दू ए मुअल्ला में प्रकाशित आम से संबंधित पत्र का वर्णन कीजिए। उत्तर है, गालिब द्वारा रचित पुस्तक उर्दू ए मुअल्ला में गालिब का एक पत्र आमों के संबंध में प्रकाशित हुआ है, जिसमें उन्होंने लिखा है, आम मुझको बहुत पसंद है। रामपुर से नवाब ने लंगड़ा आमों की पेटी भेजी है। हाँ, बरेली से भी एक दोस्त ने रसीले सरोली आमों की एक टोकरी भेजी है, बल्कि दो टोकरियां हैं, हर टोकरी में सौ आम है। कल्लू दारोगा ने मेरे सामने वे टोकरियां खोली, दो सौ में से तिरासी आम निकले, बाकी सड़ गए थे। प्रश्न ख, बहादुर शाह जफर और मिर्जा गालिब की महताब बाग की सैर का किस्सा अपने शब्दों में लिखिए। उत्तर है, एक बार बहादुर शाह जफर आमों के मौसम में कुछ दरबारियों के साथ महताब बाग में घूम रहे थे। मिर्जा गालिब भी उनके साथ थे। यहाँ के रसीले आम केवल बादशाह की बेगम के लिए ही थे, किसी अन्य के लिए नहीं। गालिब बार बार आमों की ओर ही देख रहे थे। बहादुर शाह उनके मन की बात जान गए और बोले, मिर्ज़ा, इस कदर ध्यान से क्या देखते हो? गालिब बोले, हुजूर, आम आम खाने वाले का नाम लिखा होता है। मैं यह जानने की कोशिश कर रहा हूँ कि किस किस आम पर मेरा नाम लिखा है। बादशाह गालिब की हाजिर जवाबी से बहुत प्रसन्न हुए और अगले ही रोज महताब बाग के आमों के दो टोकरे भिजवा दिए। प्रश्न गौ, गालिब आम मांग कर खाने में भी गुरेज न करते थे, इससे उनके व्यक्तित्व का कौन सा पहलू सामने आता है? उत्तर है, मिर्ज़ा गालिब का व्यक्तित्व बहुत ही सरल और सहज था। उनमें अहंकार नाम मात्र के लिए भी नहीं था। उनका स्वभाव भी की तरह सरस था। नीरसता, कटुता उनको छू भी नहीं पाई थी। जैसे फलों का राजा आम होता है, ठीक वैसे ही रसिकों, विद्वानों, कद्रदानों के राजा मिर्ज़ा गालिब थे। प्रश्न घ, नानौता में गालिब किस तरह आम की दावत उड़ाते थे? उत्तर है, शेख मोहसिनुद्दीन हर वर्ष मिर्ज़ा साहब को नानौता सहारनपुर बुलाते थे और वे बाग में बैठकर घंटों मीठे आम खाते थे। शेख साहब वहीं बरमे के पास चारपाई बिछा देते, बाल्टियों में रसीले ठंडे आम पड़े रहते, वे घंटों उन्हें चूसते रहते थे।
तो बच्चों, ये था इस पाठ का प्रश्न उत्तर। अब मैं आपको इस पाठ का व्याकरण बोध बताऊंगी, तो उससे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी दबाएं और अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कर सकते हैं ताकि मुझे भी आपसे मोटिवेशन मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसका व्याकरण बोध। यहाँ पर लिखा हुआ है, हिंदी रूप लिखिए। शायरी, कविता, वली अहद, बेटा या पुत्र, बेगम, श्रीमती पत्नी, मुशायरा, कवि सम्मेलन, लुत्फ, आनंद, शागिर्द, शिष्य। नंबर टू, तद्भव रूप लिखिए। आम सॉरी आम्र, आम, गंधर्व, गधा, मित्र, सखा, जीवा, जीभ, पत्र, पत्ता या चिट्ठी, क्षण, पल, गृह, घर, अक्षी, आँख, कूप, कुआं, युग, जुग, क्रोध, गुस्सा और कार्य, काम। निम्नलिखित वाक्यों के बदलकर लिखिए। एक नंबर, हम आपके साथ बागों में घूमना चाहते हैं। मैं यहाँ पर सिर्फ उत्तर लिखी हूँ एंड क्वेश्चन आप अपने किताब से देख सकते हैं बच्चों। नंबर दो, हमारे विद्यालय में गालिब की शायरी का अच्छा संकलन है। नंबर तीन, मैंने आज बहुत आम खाए। नंबर चार, कविताएं हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा रही है। नंबर पाँच, आज संग्रहालय देखने अनेक यात्री आए हैं। चार नंबर, इसमें सकर्मक अकर्मक बताना है, तो मैंने सिर्फ उत्तर लिखा हुआ है। कौ नंबर अकर्मक क्रिया, ख नंबर अकर्मक क्रिया और गौ नंबर सकर्मक क्रिया। आगे बढ़ते हैं। पाँच नंबर में संबंध बोधक शब्द छांट कर लिखिए। तो क्वेश्चन में जो संबंध बोधक शब्द है वो सिर्फ मैंने लिखा है। कौ नंबर के बिना, ख नंबर के साथ, गौ नंबर की ओर, घ नंबर के अतिरिक्त और अंगौ नंबर के साथ। नौ नहीं मत लगाकर वाक्य को दोबारा लिखिए। छः नंबर का क है, तुम्हें गालिब के बारे में नहीं पता था। ख नंबर, शायद वह कल न आए। गौ नंबर, गधे आम नहीं खाते हैं। घ नंबर, रात को बाग में मत जाओ। अंगौ नंबर, वे मांग कर खाने में गुरेज नहीं करते थे। तो बच्चों, ये था aam aur galib का प्रश्न उत्तर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं। और आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं आपको कौन सा वीडियो चाहिए, मैं उसे लाने की कोशिश करूँगी। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, bye bye.